भारत में प्याज के बिना खाना अधूरा सा लगता है। अगर खाने में प्याज ना हो तो काफ़ी लोगों का टेस्ट खराब हो जाता है। आमतौर पर प्याज को सब्ज़ी के साथ ही सलाद के रूप में भी खाया जाता है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे प्याज से जुड़े कुछ सवाल और उनके जवाब के बारे में। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन है, प्याज को कैसे खाएँ? प्याज को लोग कच्चा और पकाकर दोनों ही रूप में खाते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि प्याज को पकाकर या कच्चा कैसे खाना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है? पहले जानते हैं पके हुए प्याज के फ़ायदे। पके हुए प्याज में फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है, इससे कब्ज और गैस जैसी समस्या दूर हो सकती है। अगर कब्ज की समस्या नहीं होगी तो पाचन तंत्र सही तरह से काम कर सकता है। अब सवाल आता है कौन सी प्याज खाएँ? प्याज का सेवन पकाकर या कच्चा कैसे भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा सल्फ़र कंपाउंड पाना चाहते हैं तो प्याज को पकाने की जगह कच्चा खाना बेहतर है। इसके अलावा कच्चे प्याज में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो पकाने से नष्ट हो जाते हैं। तो अब ये भी जान लेते हैं कि सल्फ़र कंपाउंड के क्या फ़ायदे हैं। सल्फ़र कंपाउंड आपकी आँखों में पानी लाता है और इसके कई फ़ायदे होते हैं, जैसे खून के थक्कों से बचाव, स्ट्रोक या हार्ट डिज़ीज़ के खतरे को कम, कैंसर से बचाव करना और ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करना आदि। तो अब जान लेते हैं कच्चे प्याज खाने के नुकसान क्या हैं। पके हुए प्याज के मुकाबले कच्चा प्याज ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, मगर इसके कुछ नुकसान भी हो सकते हैं, जैसे मुँह की बदबू, हार्ट बर्न, एसिडिटी और इरिटेबल बाउल सिंड्रोम आदि। तो दोस्तों, कच्चे प्याज का सेवन पके हुए प्याज से ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो यह छोटी सी जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.